सो हे दोस्तों, जैसे कि आज के डेट में देखा जाए तो ट्वेंटी थाउजेंड के प्राइसिंग में काफ़ी सारे स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है। बट आज के इस वीडियो के अंदर हम उन्हीं टॉप थ्री कैमरा स्मार्टफोन्स के बारे में बात करने वाले हैं, जहां पर आपको बीस हज़ार के प्राइसिंग में काफ़ी कमाल के स्पेक्स देखने को तो मिलता ही है। बट यहाँ पर हम मेनली कैमरा पे फोकस करने वाले हैं, जहाँ पर आप प्रो लेवल की फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। इसके अलावा आपको और भी दूसरे फीचर्स भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाता है, जैसे कि आपको सेवन थाउजेंड एम एच की मैसिव बैटरी, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की सुपर एमोलेड डिस्प्ले, एक सौ आठ मेगापिक्सल का पावरफुल कैमरा और वहीं आपको फ्लेक्सिबल लेवल की परफॉर्मेंस भी देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको एक नॉन चाइनीज स्मार्टफोन भी मिल जाता है और वहीं आपको एक डिवाइस जो है कैमरा के साथ साथ फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ में आता है। तो अगर आपका बजट ट्वेंटी थाउजेंड प्राइसिंग के आसपास है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हो सकता है। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, जिससे आप डेफिनेटली एक परफेक्ट कैमरा स्मार्टफोन बाय कर पाएंगे। और ऐसे ही टेक वीडियोस के लिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं Redmi Note 10 Pro Max device के बारे में। यहाँ पर आपको जो है quad rear camera setup use किया गया है, जो कि मेन सेंसर 108 मेगापिक्सल के साथ में आता है। इसके अलावा आपको 8 मेगापिक्सल की ultra wide angle lens, 5 megapixel का आपको सुपर टेली मैक्रो लेंस मिलेगा एंड आपको 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। साथ ही आपको फ्रंट की ओर 16 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा मिल जाता है और इस डिवाइस का कैमरा आपको डे लाइट के साथ साथ लो लाइट में भी काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करता है। और वहीं आप इसके रियर कैमरा से जो है थर्टी एफ पी एस पे फोर के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको प्राइस के अकॉर्डिंग जो है कैमरा में कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। इसके डिस्प्ले के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले भी काफ़ी टॉप नॉच की दी गई है, जो कि आपको 6.67 इंच के साथ में आता है। और ये डिस्प्ले आपको सुपर एमोलेड मिलेगा, जो कि फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ लेस है। और यहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी दिया गया है। साथ ही ये डिस्प्ले आपको 1200 निट्स पीक ब्राइटनेस के साथ में आता है। तो डिस्प्ले यहाँ पर आपको रियली काफ़ी अमेजिंग दी गई है। तो वीडियो अगर अगर आप यहाँ पे इंजॉय करते हैं तो कलर्स आपको काफ़ी पंची दिखाई देने वाला है। साथ ही सिक्योरिटी के लिए आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर भी मिल जाता है। और अच्छी बात है कि ये स्मार्टफोन आपको ग्लास बैक पैनल के साथ में आता है, जो कि आपको हैंड्स ऑन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील देगा। और ये स्मार्टफोन लुकिंग वाइज भी काफ़ी अट्रैक्टिव लुकिंग के साथ में आता है। और साथ ही यहाँ पर आपको फ्रंट एंड बैक दोनों तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी दी गई है। इसके बैटरी के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको five thousand twenty M H का बैटरी मिलता है, जिसे चार्ज करने के लिए 33 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा। तो अब बात कर जाए इसके प्रोसेसर के बारे में तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 732G का एक गेमिंग चिपसेट मिलता है, जो कि एट एन एम बेस्ड है। तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस भी प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़बरदस्त मिलेगा। साथ ही स्मार्टफोन डुअल स्टीरियो स्पीकर्स के साथ में आता है, तो यहाँ पर आपका ऑडियो एक्सपीरियंस भी काफ़ी ज़्यादा इनहेंस हो जाएगा। प्राइसिंग की बात करें तो इसका बेस वेरिएंट आपको six G plus one twenty eight G B storage के साथ में आता है, जिसका प्राइसिंग फिलहाल के टाइम में ट्वेंटी थाउजेंड है। तो अगर आपको इस प्राइसिंग में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की सुपर एमोलेड डिस्प्ले, इसके साथ ही आपको परफॉर्मेंस भी यहाँ पर ठीक मिलता है और कैमरा तो यहाँ पर आपको काफ़ी बढ़िया दी ही गई है। तो खासतौर पर अगर आपका ये सब नीड है तो आप इस डिवाइस को डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं।
तो बढ़ते हैं नेक्स्ट फ़ोन की ओर। तो ये डिवाइस आता है iQOO की तरफ से iQOO Z3 5G और यहाँ पर आपको iQOO की तरफ से 5G के साथ साथ परफॉर्मेंस, इसके अलावा आपको कैमरा तो काफ़ी बढ़िया दी ही गई है, यानी कि आपको काफ़ी बढ़िया पैकेज देखने को मिलता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके कैमरा के बारे में। तो इसके अंदर आपको रियर साइड की ओर ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जो कि मेन सेंसर जो है 64 मेगापिक्सल के साथ में आता है। इसके अलावा आपको 8 मेगापिक्सल की ultra wide angle lens and आपको 2 मेगापिक्सल का जो है मैक्रो लेंस दिया गया है। साथ ही आपको फ्रंट की ओर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाता है। इसके रियर कैमरा से आप 30 एफपीएस पे 4K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे और आप फ्रंट कैमरा से जो है फुल एचडी तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसका कैमरा आपको डे लाइट, लो लाइट, साथ ही हर एक कंडीशन में काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करता है। तो यहाँ पर आपको कैमरा से कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर आपको 6.58 इंच की एक आईपीएस एलसीडी पैनल दी गई है, जो कि 120 twenty hertz full HD plus panel के साथ में आता है। साथ ही आपको सिक्योरिटी के लिए जो है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सेंसर मिलेगा और वहीं यह स्मार्टफोन पॉलीकार्बोनेट बैक पैनल के साथ ही आता है। बैटरी की बात करी जाए तो यहाँ पर आपको करीब चवालीस सौ एम एच की बैटरी दी गई है, जिसे चार्ज करने के लिए 55 वाट की अच्छी खासी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है। तो ये डिवाइस आपका जो है वन आवर के अंदर ही फुल चार्ज हो जाएगा। इसके चिपसेट के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 768G का 5G चिपसेट मिलता है, जो कि सेवन एन एम पर बेस्ड है। तो परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको काफ़ी मक्खन वाली देखने को मिल जाएगा, यानी कि बीस हज़ार के नीचे जितने भी फाइव जी स्मार्टफोन है उस सभी से यहाँ पर आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। बट गाइस जैसा कि ये स्मार्टफोन फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ आता है, बट यहाँ पर आपको ओनली दो ही फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट मिलता है, जो कि आपको इन फ्यूचर फाइव जी कनेक्टिविटी में इशू हो सकता है। प्राइसिंग की बात करी जाए तो इसका बेस वेरिएंट आपको six G plus one twenty eight G B storage के साथ मिल जाएगा, जिसका प्राइसिंग बीस हज़ार है। बट यहाँ पर आपको टू थाउजेंड का इंस्टेंट डिस्काउंट कूपन मिलेगा, जिसकी मदद से आप इस डिवाइस को अठारह हज़ार के प्राइसिंग में बाय कर पाएंगे। साथ ही इसका दूसरा वेरिएंट जहां पर आपको एट जी बी की रैम दी गई है, जहां पर अगर आप डिस्काउंट कूपन अप्लाई करते हैं तो आप इस डिवाइस को नाइनटीन थाउजेंड के प्राइसिंग में बाय कर पाएंगे। साथ ही इसका एक और टॉप मॉडल आता है, जहां पर आपको eight G plus two fifty six G B की स्टोरेज दी गई है, जहां पर आप डिस्काउंट कूपन लगा के इस डिवाइस को ओनली ट्वेंटी वन थाउजेंड के प्राइसिंग में बाय कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप नीड के अकॉर्डिंग तीनों में से किसी वेरिएंट को कंसिडर कर सकते हैं। तो अगर आपको दमदार कैमरा के साथ साथ दमदार परफॉर्मेंस चाहिए तो आप इस डिवाइस को डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। सो ही दोस्तों, अब लास्ट में बात करते हैं नॉन चाइनीज स्मार्टफोन के बारे में, जो कि आता है सैमसंग की तरफ से गैलेक्सी F62। और यहाँ पर आपको सैमसंग की तरफ से काफ़ी कमाल का पैकेज दिया गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके कैमरा के बारे में। तो ये स्मार्टफोन जो है क्वाड रियर कैमरा सेटअप के साथ में आता है, जिसका प्राइमरी सेंसर आपको जो है 64 मेगापिक्सल का यूज़ किया गया है। इसके अलावा आपको 12 मेगापिक्सल की ultra wide angle lens and आपको जो है बाकी के 5 मेगापिक्सल का डेप्थ एंड 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिलता है। साथ ही आपको फ्रंट की ओर 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है और इस डिवाइस से आप रियर एंड फ्रंट दोनों तरफ से जो है फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग 30 एफपीएस पे काफ़ी स्मूथली कर पाएंगे।
और इस डिवाइस का कैमरा आपको जो है बीस हज़ार के नीचे जितने भी स्मार्टफोन है उस सभी से आपको यहाँ पर बेटर कैमरा देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर आपको 6.7 इंच की एक फुल एच डी प्लस की सुपर एमोलेड प्लस वाली डिस्प्ले दी गई है, जो कि नॉर्मल 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ ही आता है। लेकिन यहाँ पर आपको डिस्प्ले का कलर्स जो है काफ़ी बढ़िया दिखाई देगा। अगर आप यहाँ पे मीडिया कंज्यूम करेंगे तो कलर्स आपको रियली काफ़ी अट्रैक्टिव दिखाई देने वाला है। साथ ही आपको जो है सिक्योरिटी के लिए साइड की ओर फिंगरप्रिंट का सेंसर और वहीं आपको नॉक सिक्योरिटी भी दी गई है। और ये भी स्मार्टफोन आपको प्लास्टिक बैक पैनल के साथ ही आता है। इसके बैटरी के बारे में बात करें तो ये स्मार्टफोन आपको seven thousand M H inverter battery के साथ में आता है। आई I mean यहाँ पर आपको बैटरी दी गई है और अच्छी बात है कि आपको 25 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट, साथ ही आपको रिवर्स चार्जिंग का भी सपोर्ट दिया गया है, जिसकी मदद से आप दूसरे डिवाइस को भी चार्ज कर पाएंगे। और यहाँ पर आपको एक्जीनोस 9825 की चिपसेट दी गई है, जो कि सेवन एन एम पर बेस्ड है। वैसे इस चिपसेट को जो है सैमसंग फ्लैगशिप लेवल का बोलता है, लेकिन यहाँ पर आपको जो है बीस हज़ार के प्राइसिंग के अकॉर्डिंग परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएगा, यानी कि आप गेमिंग भी यहाँ पे कर सकते हैं। साथ ही ये smartphone six G plus one twenty eight G B storage के साथ मिल जाएगा, जहाँ पर आपको जो है ट्वेंटी फोर थाउजेंड के प्राइसिंग में ये डिवाइस मिलता है। प्राइसिंग की बात करें तो ये स्मार्टफोन आपको six G plus one twenty eight G B storage के साथ आता है, जिसका प्राइसिंग फिलहाल के टाइम में ट्वेंटी फोर थाउजेंड है। बट अगर आप इस डिवाइस को सेल के टाइम में बाई करते हैं तो ये डिवाइस आपको एटीन टू ट्वेंटी थाउजेंड के प्राइसिंग में इजीली देखने को मिल जाता है। तो अगर आपको अठारह हज़ार के प्राइसिंग के आसपास एक नॉन चाइनीज स्मार्टफोन चाहिए, साथ ही आपको बिग बैटरी और अच्छी खासी कैमरा चाहिए, तो आप इस डिवाइस को डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। सो ही दोस्तों, ये था top three powerful camera smartphones जो कि आपको बीस हज़ार के प्राइसिंग के आसपास देखने को मिलता है। I hope आपको वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगी होगी। तो इनमें से आपको जो कौन सा स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा पावरफुल लगा, साथ ही आपको किस डिवाइस का कैमरा जो है काफ़ी ज़्यादा बेस्ट लगा, आप जरूर से नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। तो मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी एक न्यू वीडियो के साथ।